ग्रीवियंस ये कि
मैडम ये ईयरबड्स ईयरबड्स रिमूव कीजिए।
पूरी प्रोसेस का लॉर्डशिप हमारा अ, हमारा गोडाउन स्क्रैप यार्ड और
आपका गोडाउन है क्या?
यस लॉर्डशिप मेरे हस्बैंड नहीं लॉर्डशिप मेरे क्लाइंट पिटिशनर के
आप ओनर हैं? तो, तो फिर तो उससे क्या होगा? लीगल राइट्स में आपका, आप लीगल राइट्स में आप पत्नी हैं वो एक अलग बात है, पर जब एक लीगल राइट्स की बात होती है तो जब तक आप मालिक नहीं है तो आप क्या कर सकते हो?
Petitioners petitioner is a wife of main accused.
Madam मैंने लीगल राइट्स की बात कर रहा हूँ, रिश्तेदारी की बात नहीं कर रहा हूँ।
Yes lordship, petition
अगर सक्सेशन से आपको मिल सकती है तो बताइए,
yes lordship.
Succession से कब मिलेगी?
जब मेरी जब पिटिशनर एक्यूज की वाइफ होगी या
अरे तो वाइफ तो होगी, पर जब आपके पति देव जिंदा रहेंगे कि नहीं रहेंगे तो सक्सेशन कब आता है?
यस लॉर्डशिप, जब जिंदा नहीं रहे।
जब वो नहीं रहेंगे तभी तो आपका कोई अधिकार नहीं ना।
Yes lordship.
तो आप उस संपत्ति के बारे में कैसे पिटीशन लगा रहे हो?
Because sir, in absence of my, uh, in absence of petitioner's husband, she is the only owner of the, uh,
हाँ, you are not the owner madam, please try to explain.
okay, she is a caretaker of that property.
Caretaker, तो केयर टेकर में आपने कहाँ लिखा है कि आप केयर टेकर की कैपेसिटी में कर रहे हैं and it is in fact on behalf of your husband? क्योंकि कल को मान लीजिए ये पिटीशन खारिज हो गई तो कल आपके हस्बैंड कहेंगे मैंने थोड़ा लगवाई थी। हमको
Lordship, in absence of uh, petitioner's husband, she is the only one in absence of, in such situation.
madam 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 please please, मैंने प्रश्न पूछा था अगर ये पिटीशन खारिज हो गई तो आपके पति कह सकते हैं मैंने थोड़े लगवाई थी, कोई कुछ भी लगा देगा तो मैं क्या करूंगा, इसलिए मैं इस आदेश से ये मेरे ऊपर बंधनकारी नहीं है। तो आपका ये कहाँ कहना है कि आप केयर टेकर की कैपेसिटी में फाइल कर रही हैं और ये आदेश आपके पति के ऊपर भी बंधनकारी रहेगा? बस इतना दिखा दीजिए, हम नोटिस कर देते हैं।
Being in custody of petitioner husband, she is the only owner of the said site.
Madam you are not the owner, please please explain.
Yes, Lordship. हम Condition उसमें आपको बता तो रहे हैं कि अगर वो कस्टडी में है
Madam आप मुझे मत बताइए, मुझे कानून बताइए प्लीज।
सर, अगर कस्टडी में है तो केयर टेकर कौन है?
अगर आदमी, सुनिए, अगर आदमी जेल में है तो उसकी पत्नी स्वमेव ओनर हो जाएगी, ऐसा कानून बता दीजिए, मैं दो मिनट में नोटिस इशू कर दूंगा। आप जो मुझे मेरे सामने बहस कर रही हैं उसका कानूनी प्रावधान बता दीजिए, इतनी रिक्वेस्ट है।
सर हम अ, अभी अपने आप को उसका सक्सेसर प्रूफ करने नहीं आए हैं।
मैडम मैडम आप करने आए हैं कि नहीं आए हैं?
हम अपने हाँ सर, हमारे
अच्छी बात है, प्रश्न पूछने का कोई औचित्य नहीं था।
सर ग्रीवियंस हम ग्रीवियंस हमारा हमारी अ, हमारे पति की प्रॉपर्टी को, जो कि हमारा ओनली सोर्स ऑफ इनकम है, उसकी सिक्योरिटी को लेके है, क्योंकि हम लोग घर में केवल तीन फीमेल मेंबर हैं और उन सभी फीमेल हैं।
हाँ राइट,
तो ह- सारी प्रोसेस की ना वीडियोग्राफी कराई गई, ना ही कोई प्रायर नोटिस दिया गया उसको डिमोलिश करने के पूर्व।
फिलहाल वो अ, लाखों का स्क्रैप ओपन एरिया में पड़ा है और क्लाइमेटिक कंडीशन के कारण डैमेज हो रहा है और बीइंग स्टोलन ऑल्सो। तो सर हमारा ये है कि अ, हमारा प्रेयर ये था बिफोर दिस ऑनरेबल कोर्ट की शो सम क्लीमेंसी और
आपकी क्या प्रेयर है मैडम?
लॉर्डशिप की हमको एक सीसीटीवी कैमरा वहाँ पे प्लांट करने की अनुमति दी जाए और एक प्राइवेट गार्ड वहाँ पे अपॉइंट करने की।
आपने एप्लीकेशन दी पुलिस को?
Yes lordship.
आपने पुलिस को कोई आवेदन दिया क्या?
Yes lordship, we have presented a various representation
कहाँ है मैडम वो? कौन सी रिकवरी में?
जो अ, बिना हमारी अनुमति या बिना उस
आपकी अनुमति की आवश्यकता क्या है? आप तो मालिक थोड़े हो।
सर घर के किसी भी मेंबर को इन्फॉर्म।
मैडम मैडम आपको मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, शायद आप मेरी बात को जरा अच्छे से समझ जाएँगे। वो थर्टी नाइन की बेल एप्लीकेशन लगती है ना, उसमें वकालतनामा तो पैरोकार को लगता है, सॉरी हलफनामा तो पैरोकार का लगता है, वकालतनामा किसका लगता है?
यस लॉर्डशिप। घर घर के किसी मेंबर का।
फोर थर्टी नाइन में, फोर थर्टी नाइन में कभी किसी घर के मेंबर
नहीं, हाँ, सेल्फ सेल्फ पिटीशन
सेल्फ नहीं लगता मैडम। दीपक मिश्रा साहब का जजमेंट नहीं पढ़ा आपने?
अगर फोर थर्टी नाइन रेगुलर बेल में आ रहा है
मैडम उस केस को आर्ग्यू करने में हमने कितनी मेहनत की थी हम जानते हैं, जिसमें पूरी गाइडलाइंस लेट डाउन हुई हैं, रिपोर्टेड जजमेंट है। जो भी पिटीशन फाइल करनी थी वहाँ से वकालतनामा लेते, फाइल करते और एज ए पैरोकार आप उसका हलफनामा देते। आपकी कोई लोकस नहीं है इसमें
सर, आ, तो सिर्फ इस वजह से हमारा
मैडम, इस वजह से नहीं मैडम, हम लोग कॉरिडोर में नहीं खड़े, तो जिसका मतलब मैं ये जवाब दे पाऊँ, मुझे इतना मालूम है कि अगर ये पिटीशन खारिज हो गई तो आपके पति देव ये दरखास्त लगा सकते हैं कि चूंकि मैंने नहीं पेश की थी तो ये इसलिए ये आदेश मेरे पे बंधनकारी नहीं है।
आ, सर वो तो वो कंडीशन होगी जब उसको उससे कोई लॉस होगा सीसीटीवी।
मैडम मुझे नहीं मालूम, पिटीशन खारिज हो जाने के बाद तो लॉस तो हो गई है, पिटीशन खारिज हो गई तो लॉस तो हो गई।
तो इसमें डिसअलाउ होने वाली जैसे कंडीशन क्या है?
मैडम ये आप आ, ये ओपिनियन मैडम मैडम ये आपसे एक अनुरोध है, ये ओपिनियन फॉर्म करने के लिए कितनी मेहनत लगती है हम लोगों से पूछो, जो वकालत करने के बाद इतनी मेहनत करके इधर आ पाए।
हमने छोटी सी प्रेयर मांगी है कैमरा प्राइवेट गार्ड.
इतनी तेजी से ओपिनियन फॉर्म नहीं होनी चाहिए।
Certainly lordship pardon.
हाँ, Anyhow, 157. I am dismissing it on the ground of locus standi. आपको मैंने हिंट कर दिया है कैसे किया जा सकता है, अब आपके ऊपर है।
Yes, I, I oblige lordship.
है ना? 15740 oblique 20, correct.
I withdraw my application.
15740 oblique 2024. This petition under no problem, no problem.
With direction of, uh.
This petition under Article 226 of Constitution of India has been filed seeking the following relief.